Hello earth sign, welcome back to my channel. और आज हम करने वाले हैं November के मंथ की लव प्रिडिक्शन। तो सबसे पहले आप लोगों की एनर्जी चेक कर लेते हैं। टू ऑफ स्वोर्ड्स है, फोर ऑफ कप्स है, चैरियट का कार्ड है। कंफ्यूजन रह सकती है, आप में से कुछ लोग जो है ओवरवेलमिंग की एनर्जी में रह सकते हैं, इमोशंस ज़्यादा आप लोगों को परेशान कर सकते हैं, ठीक है। कंफ्यूजन माइंड स्टेट रहेगा, कुछ भी क्लियरली डिसीजन लेने में आपको प्रॉब्लम हो सकती है November के मंथ में, ठीक है। आप लोगों के जो गोल्स हैं उससे हटके डिवाइन आपको कुछ और देना चाहता है और ये टाइम है मूव ऑन करने का। चैरियट कार्ड दिखाता है खुद को बैलेंस करो, आगे बढ़ो। तो जो भी ये इमोशनल लोचा है, अनबैलेंस है, इसको जो है बैलेंस करने की ज़रूरत है आप लोगों को, ठीक है। आपको सलाह दी जा रही है कि आप लाइफ में आगे बढ़ें, मूव ऑन करें, ठीक है, खुद के इमोशंस को बैलेंस करके, जबकि आप लोगों का ध्यान कहीं और है, ठीक है। कंफ्यूजन की स्टेट से बाहर आने की ज़रूरत है आप लोगों को। तो आपके पार्टनर की अगर एनर्जी देखी जाए तो किंग ऑफ पेंटिकल, ऊपर से आपका पार्टनर दिखाएगा कि मैं बहुत मैच्योर हूँ, कोई इमोशनल लोचा भी नहीं है, I am totally okay. But within से क्या है, आपका पार्टनर एक्सट्रीम पेन से जा रहा, पेन से गुजर रहा है या जा रहा है, ठीक है। फाइव ऑफ पेंटिकल अभी अपने आप में दिखा रहा है सेपरेशन का कार्ड। आपके पार्टनर को ऐसा लगता है आपने उन्हें छोड़ दिया है या वो आपको छोड़ के जो है एक नई दिशा में जा रहा है। और अगर बात कर लीजिए कि November के मंथ में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, तो फाइव ऑफ कप्स आया है यहाँ पे। एक डिसअपॉइंटिंग की एनर्जी में आप लोग रहेंगे, लेकिन आपको इन गिरे हुए कप्स से हटके इन पीछे वाले दो जो कप्स अभी भी आप लोगों के पास हैं उनको देखने की ज़रूरत है। जो चीज़ चली गई है उसको छोड़ के जो चीज़ है उस पर फोकस करने की ज़रूरत है। और बॉटम ऑफ the deck का कार्ड है फूल कार्ड। फूल कार्ड का मतलब है ज़ीरो से स्टार्ट करना, रिस्क लेना, लाइफ में फिर से आगे बढ़ना, ठीक है। एक फूल वाली एनर्जी, ज़्यादा दिमाग ना लगाना और बेफिक्रे होके फिर से, ठीक है, उसी एनर्जी में चलना। तो आपको फिर से हिदायत दी जा रही है कि आप डिवाइन के साथ कनेक्ट करें, ठीक है, ज़ीरो से स्टार्ट करें, लाइफ में फिर से रिस्क लें, ठीक है। जो आप करना चाहते हैं अपने गोल्स, अपने सपने, उनको पूरा करें, ठीक है। जो ये नेगेटिविटी वाली एनर्जी है, डिसअपॉइंटमेंट की एनर्जी है, इससे बाहर आएँ और मूव ऑन करें। तो ये थी आप लोगों की छोटी सी prediction for the month of November. कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Okay friends, bye bye.